दोस्तो common service center में क्या-क्या services को आपको provide किया जाता है और किन-किन services पर आप काम करके एक बहतर income को generate कर सकते हैं इस तरह के तमाम information आज के इस वीडियो में देना वाला हूँ है जिसमें aps money transfer cms cash deposit ATM machine apply kiosk banking csp apply hitachi apply जैसे services को आप यूज कर सकते हैं अप्लाएगर के और साथ में दोस्तों recharge and bill payments का भी option मिल जाता है जिसमें prepared recharge electricity will recharge और भी अन्य रिचार्ज का option आपको यहां पे मिल जाता है अगर government services की बात करें तो दोस्तों यहां पे आपको रासन काड़ अप्लाए करने का option मिल जाएगा प्यन काड़ यूटिया का apply करने का option मिल जाएगा इसरम काड़ आधार उदियोक का भी option मिल जाएगा जहां पे आप आधार service को ले करके और 40-50,000 रुपे तक का बहुत ही इजी तरीके से आप यहां पे इंकम कर सकते हैं तथा दोस्तों यहां पे voter ID card new बना सकते हैं correction कर सकते हैं passport के लिए apply कर सकते हैं deal के लिए कर सकते हैं तथा दस्तो state governments related जो भी services है वह आप यहां पर ले सकते हैं और दोस्तों अगर registration services की बात करें तो GST registration कर सकते हैं GST का correction कर सकते हैं 10 registration कर सकते हैं साथ में दोस्तों आपको यहां पे feeling services का भी option मिल जाता है जिसमें आप income tax return कर सकते हैं जीस्टी डिटरंस कर सकते हैं बिजनेस नाम को change कर सकते हैं एड रिमूब कर सकते हैं इस तरह की काम को आप यहां पर कर सकते हैं साथ में दोस्तों आपको travel लेवाम इंसुरेंस का भी option यहां पर मिल जाता है जिसमें hotel booking bus booking flight booking railway ticket booking booking car insurance bike insurance health insurance LIC premium payment हित्यादी आप यहां से कर सकते हैं साथ में दोस्तों आप यहां पर bank account and डिमेट अकाउंट ओपनिंग सर्विसेज भी आपको यहां पर मिल जाता है जिसमें आप टोक्स डिमेट अकाउंट को ओपन कर सकते हैं grow डिमेट अकाउंट को भी कर सकते हैं कर सकते हैं